इवियम के जगए वैलेट पेपर से चुनाव करने की मांग को लेकर भारत मुक्ती मोर्चा द्वारा अस्थानी ठानाचोग पर धर्णा दिया गया मौके पर भारत मुक्ती मोर्चा के आलोग कुमार यादव ने का कि EVM हटाओ वैलेट पेपर लगाओ और लोगतंत्र बचाओ अभियान के तत आज भारत के 567 जिलों के मुख्याले पर आंदुलन किया जा रहा है उन्होंने का कि भारत में EVM की विश्वेसे नित्या खत्म हो गई है या एक electronic device है जिसे लोग अपने हिसाब से अपने फैदे के लिए इस्तिमाल कर सकते हैं जो अभी भाजपा कर रही है वहीं भारत मुक्ती मुर्चा के उन्हें स्यादव ने का कि अगर उनकी मांग नहीं मानी जाती है तो आगे और भी बड़ा अंदुलन किया जाएगा पोर्निया से सिटी हल्चल नियोज के लिए विनिद्राज की रिपोर्ट आपको मालूम होगा इस देश में इभी एम से चुना हो रहा है और हर आदमी हर ब्यक्ती हम लोग जानते हैं कि कोई भी एलेक्ट्रोनिक डिवाइस की भी हो कार हो हम मोबाइल से उसको है कर देते हैं चेंज कर देते हैं और ये मानव निर्मित कोई ही एलेक्ट्रोनिक डिवाइस को चेंज किया जा सकता है और देमोक्रेसी में एक व्यक्ती के मत की कीमत है जिस जगह से इभी एम का इजात हुआ बड़े-बड़े विक्षित देशों से जापान से, अमेरिका से, इंगलेंड से सभी देशों में आज मैलेट पेपर से चुना हो रहा है और इभी एम से नहीं होने का कारण है कि हम जहां बटन दबा रहे हैं वो बटन किस साप पर गया कमल पर गया, लाल्टेंट पर गया, हाथ पर गया यह किसी मदाता को मालूम नहीं हो पाता है और कई जगह, कलक्टर के मद्ध प्रदेश में जब वो इभी एम पॉलिटिकल पार्टी को लेकर अपना प्रदर्शन कर रहे थे तो वहाँ भी कलक्टर और जो पॉलिटिकल पार्टी के लोग थे उस जगह पर इवियम को जब दबाया गया तो वो प्रिंट भी पैट में निकल गया कमल चाप में, दबाया दूसरे चाप में और निकल गया कमल फूल, तो इस तरह से लोगतंत्र की हच्चा हो रही है और वोट का कोई चीमत अब नहीं बचा है, गरीब लोग, आम लोग इस पर अभिश्वास परकट कर चुक है और हम लोग का मानना है कि जब तक इस देश में एवियम नहीं अटेगा लोगतंत्र की रक्षा नहीं हो सकेगी बैलेट पेपर के बिना निश्पक्ष चुनाव नहीं हो सकता है कई एजेंसी अभी सुप्रीम कोर्ट के एड़्वाकेट लोग वहाँ पर एलक्षन कमिशन के सामने धर्ना पंदर्शन कर रहे हैं हम लोग का अभी काज़क्रम है किस तारिक को जन्वरी को पुरी देश के लाखों लोग जाएंगे इवियम के किलाब में एलक्षन कमिशन का घेराव कर रहे हैं इसलिए यह जब तक इवियम रहेगा इस देश में लोग तंत नहीं बचेगा हम लोग यह भारत मुक्ति मोर्चा संगठन जो यह तमाम देश में आज सभी पांसा सर्शतिनों पर जिला मुक्याले पर धर्ना प्रदर्शन हम लोग कर रहे हैं अब एक बार उसके हाथ में चला गिया इस पार्ट मनयपुर में कांग्रेस पार्टी ने इवियम लाए दो टर्म तक उनका सासन रहा फिर बीच में जो सरकार यह बीजेपी की सरकार सुप्रमन्यम स्वामी सुप्रीम पोर्ट में गया बीजेपी के कई नेताओं ने लगात इवियम के खिलाफ में इस देश में हमदोलन चलाया और उन्हीं लोगों ने कहा कि एवियम से निस्पक्स चुनाओं नहीं हो रहा है और क्या कारण है इतना विरोट के बावजूद आज भाजपा की सरकार जो नरन मोली के नित्रत में चल रहे हैं सरकार इसकी वियम के उसकी मुठिम है उसके इसाड़े पर ये सब खिलो रहा है मेरा नम प्रफेसर हालोक कुमार है बहुजन करांती मुऑचा के पुर्या प्रवंदल के परवारिमा भारत मुझा में है संगठन है इस संगठन के माधियम से धर्ना परदसन पूरे भारत के पांस सरसत जीलों में क्या जा रहा है इसका उद्देश है इभियम पर भारत के लोगों का विश्वास नहीं है भारत के लोगों का विश्वास इभियम पर से उठ गया है और हम लोग चाहते हैं कि लोगतंत्र की रक्षा हो समिधान की रक्षा हो और परजा तांत्रिक विधी से चुना हो लोगतंत इसके लिए हम लोग धरना परसन आज कर रहे हैं